ज्ञान के मार्ग में पीछा नहीं रहना चाहते तो जुड़े हमारे चैनल हेल्थ गुरुजी के साथ और पाइए प्राचीन नवीन हर एक पेड़ पौधे, ज्योतिष और आयुर्वेदिक जानकारी। दोस्तों, ये पौधा कितने काम का है? सत्यानाशी नाम का पौधा और इसके बीज में औषधीय गुण हैं जो कि सेहत के लिए फायदेमंद हैं। सत्यानाशी सड़क के किनारे की एक खरपतवार की तुलना में बहुत अधिक है, जो कि अपनी बीमारियों के इलाज की क्षमता के कारण सदियों से इस्तेमाल किया जा रहा है। सत्यानाशी के स्वास्थ्य लाभ इसके antimicrobial, anti diabetes, analgesic, anti inflammatory, antispasmodic, antioxidant गुणों के कारण हैं। इसके बीज में रेचक के गुण होते हैं जो कब्ज के इलाज में मदद करते हैं। साथ ही सत्यानाशी त्वचा, आंखों से लेकर खांसी, पीलिया जैसी बीमारियां दूर करने में भी काम आता है। इस दवा को कई बीमारियों का इलाज करने के लिए प्रयोग किया जाता है। इसकी पत्तियों का उपयोग मलेरिया, बुखार, अल्सर और त्वचा की समस्याओं को ठीक करने के लिए किया जाता है। इसकी जड़ मूत्र से जुड़ी और पुराने त्वचा रोगों को ठीक करने के लिए उपयोग की जाती है। इसके पौधे से तैयार रस पीलिया और त्वचा की समस्याओं के लिए लाभकारी होता है। इसके अलावा यह जड़ी बूटी मोतियाबिंद, आंखों में लालिमा और खुजली के इलाज के लिए भी उपयोग की जाती है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, हम अपने इस हेल्थ गुरुजी चैनल के माध्यम से बहुत प्रयास कर रहे हैं कि पेड़ पौधे की हर एक जानकारी भारत के सभी लोगों को फिर से प्राप्त हो, लोग आयुर्वेद को समझे। पेड़ पौधे जड़ी बूटियों की जानकारी एक बार फिर से काफी मेहनत करके ये जानकारी हम अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से लोगों तक पहुंचाने के प्रयास कर रहे हैं, ताकि भारत भूमि से इस प्रकार के ज्ञान का धरोहर समाप्त न हो। अगर आप भी सच्चे भारतीय हैं, दिल से भारत माता को मानते हैं, तो कमेंट बॉक्स में जय हिंद जय आयुर्वेद अवश्य लिखना, मेरा मनोबल बढ़ेगा और चैनल को सब्सक्राइब कर हमारे सपोर्ट अवश्य करना। दोस्तों, त्वचा संबंधी समस्याओं के लिए सत्यानाशी एक प्रभावी उपाय है। सत्यानाशी पाउडर में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, जिनका उपयोग विभिन्न त्वचा रोगों के इलाज के लिए किया जा सकता है। दोस्तों, सत्यानाशी के पौधे के रस में मूत्रवर्धक गुण होते हैं, जो मूत्र में होने वाली परेशानियों से राहत देने में मदद करते हैं। मूत्र पथ में होने वाली जलन और दर्द से भी राहत देते हैं। अगर दोस्तों, सत्यानाशी जड़ को सांस लेने की समस्याओं के लिए एक शानदार उपाय माना जाता है। यह फेफड़ों में जमा कफ को हटाने में मदद करता है और अस्थमा व सांस लेने में परेशानी से राहत देता है। दोस्तों, खांसी में भी फायदेमंद है। यह डायबिटीज रोगियों के लिए सत्यानाशी के पत्तों से निकाले गए रस में रक्त शर्करा के स्तर को कम करके डायबिटीज से लड़ने की क्षमता होती है। इसका रोजाना सेवन करने से शरीर में शुगर लेवल को नियंत्रित किया जा सकता है। दोस्तों, सत्यानाशी पाउडर अल्सर और फाइब्रॉइड के उपचार में मदद करता है।
इसे अपने आहार में शामिल करने से अल्सर और पेट दर्द से राहत मिलती है। पेट में पानी भरने की समस्या। अगर पेट में दूषित पानी जमा होने की वजह से जलोदर होता है, यह दो झिल्लीदार परतों के बीच बनता है जो एक साथ मिलकर पेरिटोनियम बनाते हैं। पेरिटोनियम एक चिकनी थैली है जिसमें शरीर के अंग होते हैं। इसमें थोड़ी मात्रा में तरल पदार्थ होने सामान्य है, लेकिन दूषित पानी जमा होने से सूजन हो जाती है। पेट में खराब पानी जमा होने की समस्या से छुटकारा दिलाने में सत्यानाशी मददगार है। इस जड़ी बूटी से ज्यादा पेशाब आता है और पेट में जमा पानी कम होने लगता है। अगर दोस्तों सत्यानाशी में ऐसे गुण पाए जाते हैं जो कि पीलिया से निजात दिलाने में मदद करते हैं। इसके पौधे का इस्तेमाल पीलिया मरीजों के लिए किया जाता है। सत्यानाशी तेल की आठ से दस बूंदों को गिलोय के रस में मिलाएं और पी लें। दोस्तों, आंखों से संबंधित समस्याओं में सत्यानाशी लाभकारी है। यह आंखों के सूखेपन, ग्लूकोमा को ठीक करने में मदद करता है। गुलाब जल सत्यानाशी के अर्क का घोल बनाकर इसकी दो बूंदें आंखों में डालें। यह उपाय दिन में दो बार करें। इससे आंखों के लाल होने, दृष्टि की समस्या से छुटकारा मिलेगा। दोस्तों, सत्यानाशी पौधे की जड़ का इस्तेमाल ब्रोंकाइल अस्थमा के लिए कैसे करें? तो पौधे की जड़ें निकालकर सबसे पहले अच्छे से धोएं। इसके बाद इन्हें अच्छी तरह से सुखाने के बाद इसकी जड़ से पाउडर तैयार करें। दिन में दो बार गर्म दूध या पानी के साथ आधे से एक ग्राम पाउडर का सेवन करें। यह कफ को निकालने में मदद करता है। आप चीनी के साथ इसके पीले दूध की चार से पांच बूंद मिक्स करके सेवन कर सकते हैं। यह भी इसके लिए एक अच्छा उपाय है। सभी दर्शकों को हाथ जोड़ के प्रार्थना करना चाहूंगा, इस ज्ञान को अपने तक सीमित मत रखना, इसे आगे जरूर शेयर करना। हो सकता है आपके एक शेयर किसी की जिंदगी को बर्बाद होने से बचा ले। जो लोग बीमारी से ग्रसित है इस वीडियो को देखे तो उन्हें काफी लाभ मिल जाए, तो आपको भी पुण्य की प्राप्ति होगा। जनहित एवं जन कल्याण के लिए इसे आगे जरूर शेयर करिएगा। आज की जानकारी यहीं पर समाप्त करता हूं। दर्शकों, हमारे हेल्थ गुरुजी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद। नमस्कार। जय हिंद, जय आयुर्वेद।